नमस्कार साथियों, जय हिंद। कैसे हैं आप सभी लोग? हमारे करंट अफेयर की सीरीज़ में एक और नई चीज़ हम ऐड कर रहे हैं, वो है एग्रीकल्चर से रिलेटेड सभी स्कीम्स। जितनी भी योजनाएं हैं कृषि से संबंधित, उन सभी योजनाओं को इसी करंट अफेयर की सीरीज़ में कवर करेंगे। कुछ बच्चों के मैसेजेस थे, कॉल भी थे कि सर आप स्कीम्स वगैरह जो है वो यूट्यूब पर ही कवर करा दीजिए। तो चलो यही सही, बच्चों को जितनी भी ऑलमोस्ट ए टू जेड जितनी भी एग्रीकल्चर रिलेटेड स्कीम्स है वो सभी स्कीम, सभी योजनाएं अपन यूट्यूब पर ही कवर कराएंगे। तो एक एक करके सभी स्कीम्स को पढ़ लेते हैं। शुरुआत करते हैं अपनी, ये देख लो भाई, नाम तो आप सब लोगों ने पढ़ ही लिया है। क्या है? Pradhan Mantri Kisan Sammaan Nidhi Yojana. अभी की डेट में कहें तो सबसे ज़्यादा पॉपुलर स्कीम है ये। क्यों है? क्योंकि इसमें मिलता है नगद रोकड़ा। <laughs> ऐसा भी कोई ज़्यादा नहीं मिलता, लेकिन जितना मिल रहा है उतना मिल रहा है, अच्छी बात है। तो देखो भाई, इसको शॉर्ट में कहा जाता है PM KISAN. क्या कहा जाता है शॉर्ट में? PM KISAN, Pradhan Mantri Kisan Sammaan Nidhi Yojana. <clears throat> इसको नाम भी दिया गया है सम्मान के तौर पर कि हम किसानों का सम्मान कर रहे हैं। ऐसा ना लगे कि भाई किसानों को ऐसा लगे कि भाई देखो एक तरह से खैरात बट रही है, भीख दे रहे हैं उनको, ऐसा नहीं है। एक सम्मान के तौर पर भाई किसानों को सम्मान करने के लिए, उनकी उनको रेस्पेक्ट देने के लिए सरकार की तरफ से कुछ फाइनेंशियल, कुछ आर्थिक मदद दी जा रही है, और वही इस स्कीम का ऑब्जेक्टिव है। सबसे पहले तो इसकी लॉन्च की बात कर लेते हैं कि ये स्कीम कब लॉन्च हुई थी। तो देखो भाई, यहाँ पर तीन तारीख हमको मिलती है। अब वो तीनों तारीख में कंफ्यूजन है। पहली तारीख क्या है कि भाई ये जो है वो इफेक्टिव कब हुई थी? इफेक्टिव हुई थी आपकी ये एक दिसंबर 2018 को। ठीक है, ये स्कीम जो है वो एक दिसंबर 2018 से इफेक्टिव है। <coughs> लेकिन इस स्कीम के बारे में सबसे पहली बार पता कब चला लोगों के बीच में, ये स्कीम कब आई? ये स्कीम आई थी आपकी एक फरवरी 2019 को, जब 2019 में अपना यूनियन बजट पेश किया जा रहा था। उस वक्त के हमारे जो फाइनेंस मिनिस्टर थे Piyush Goyal ji, acting finance minister थे पीयूष गोयल जी, उनके द्वारा इस स्कीम को अनाउंस किया गया। अनाउंस्ड बाय पीयूष गोयल जी। इनके द्वारा सबसे पहली बार इस स्कीम को अनाउंस किया गया एक फरवरी एक फरवरी 2019 को। कब? जब ये यूनियन बजट को पेश कर रहे थे उसी वक्त, during the interim union budget. ठीक है, उसी में इसी स्कीम के इंप्लीमेंटेशन के बारे में सबसे पहली बार बताया। लेकिन 24 फरवरी 2019 को इसे ऑफिशियली लॉन्च कर दिया प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी ने। तो यहां पर तीन डेट अपने पास हैं, ऑफिशियली Launched by Prime Minister Narendra Modi ji. ठीक है, तो तीन तारीख हमको यहाँ पर मिलती है। बच्चा कंफ्यूज है सर कौन सी तारीख याद करना है, तो बेसिकली आप यहाँ पर दो डेट याद रखो, जिसमें सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट है आपकी 24 फरवरी 2019। कौन सी वाली? <coughs> 24 फरवरी 2019 भी प्रधानमंत्री ने लॉन्च किया है, वही हम पर मानेंगे। तो ऑफिशियली इसका जो लॉन्च था, हालांकि इसकी शुरुआत तो 1 दिसंबर 2018 से हो चुकी थी, ध्यान रखना। तो इस तारीख को भी याद रखें कि भाई क्वेश्चन ऐसे भी पूछा जा सकता है कि PM KISAN जो योजना है, जो Pradhan Mantri Kisan Sammaan Nidhi Yojana है, ये इफेक्टिव कब से थी? तो 1 दिसंबर 2018 से, लेकिन ऑफिशियली ये कब लॉन्च हुई? 24 फरवरी 2019 को प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी द्वारा। क्या है इस स्कीम का टारगेट, ये स्कीम क्यों लाई गई? जैसे कि मैंने कहा था कि भाई इस स्कीम के अंतर्गत नगद पैसे दिए जाते हैं। नगद से मतलब है कि एक एक किसान के घर जाके नहीं, सीधे उनके बैंक के अकाउंट में ट्रांसफ़र कर दिए जाएंगे। कितने पैसे ट्रांसफ़र किए जाएंगे? तो यहाँ पर छः हज़ार रुपये प्रति वर्ष, एक साल में छः हज़ार रुपये एक किसान को दिए जाएंगे, और वो भी तीन इंस्टॉलमेंट में, एक साथ वो छः हज़ार रुपये नहीं दिए जाएंगे। तो इस स्कीम का टारगेट है एक तरह से किसानों को फाइनेंशियली हेल्प करना, फाइनेंशियली हेल्प टू फार्मर, यानी किसानों को आर्थिक मदद प्रोवाइड कराना। ठीक है, उनको कितनी मदद मिल रही है भाई यहाँ पर? भाई ऐसे हमने कहा कि भाई फाइनेंशियल आर्थिक मदद दी जा रही है, तो कितनी दी जा रही है बता दिया मैंने आपको, छः हज़ार रुपये। छः हज़ार रुपये किसानों को दिए जा रहे हैं। ये छः हज़ार रुपये जो है वो पर एनम है, यानी कि साल में एक बार, पूरी साल में छः हज़ार रुपये दिए जाएंगे, वो भी तीन इंस्टॉलमेंट में, इनटू थ्री इंस्टॉलमेंट। ठीक है, तो आप समझ जाइए तीन इंस्टॉलमेंट में दिए जाएंगे, मतलब एक इंस्टॉलमेंट में कितने बनेंगे? दो हज़ार रुपये बनते हैं पर इंस्टॉलमेंट। एक इंस्टॉलमेंट में इंस्टॉलमेंट में दो हज़ार रुपये बनते हैं। तो ऐसे करके तीन बार आपके खाते में, ठीक है, ध्यान रखना ये डायरेक्ट आपके बैंक अकाउंट में दिए जाएंगे। यही इस स्कीम की सबसे अच्छी बात लगी। यहाँ पर कोई मिडिल मैन वगैरह नहीं है कि पहले किसी और को दिए जाएं या पहले राज्य सरकार को दिए जाएं, राज्य से फिर वहीं पर। ये डायरेक्ट सेंट्रल गवर्नमेंट की स्कीम है, डायरेक्ट सेंट्रल गवर्नमेंट से ही किसानों के खाते में जाते हैं, तो डायरेक्ट ये आपके बैंक अकाउंट में जाते हैं। ये इस स्कीम का सबसे अच्छा पॉइंट है, सबसे अच्छा पॉइंट यही है, <coughs> कोई मिडिल मैन का चक्कर ही नहीं। अब यहाँ पर तीन इंस्टॉलमेंट में ये पैसा मिलता है। अगर मैं इसकी बात करूं कि भाई 1 दिसंबर 2018 से ये इफेक्टिव है, ठीक है, तो पहली इंस्टॉलमेंट जो है वो, मतलब ये तीन इंस्टॉलमेंट है वो कब कब मिलेगी, वो पीरियड की अगर हम बात कर लेते हैं, पीरियड ऑफ इंस्टॉलमेंट, तो पहली जो इंस्टॉलमेंट है वो आपकी 1/12/2018 से लेकर के इकतीस मार्च 2019 के बीच में ये आपकी रहेगी यहाँ पर फर्स्ट इंस्टॉलमेंट। ठीक है, अब ये तो पहली इंस्टॉलमेंट मिली थी, अब तो 2022 चल रहा है, तो यहाँ पर बस ईयर चेंज कर दो, या तो यहाँ पर ऐसे लिख सकते हैं कि भाई दिसंबर से लेकर के मार्च तक के बीच में दी जाएगी पहली इंस्टॉलमेंट, या फिर हम ऐसा कह सकते हैं कि भाई एक बारह दो हज़ार इक्कीस से लेकर के इकतीस तीन दो हज़ार बाईस तक के बीच में पहली इंस्टॉलमेंट मिल जाएगी। दूसरी इंस्टॉलमेंट जो रहेगी वो आपकी रहेगी एक अप्रैल 2018 से लेकर के आपका ये चला जाएगा तीन महीने पर, यानी कि जुलाई में इकतीस जीरो सात दो हज़ार उन्नीस। अरे ये अठारह क्यों लगती है, अब तो उन्नीस में जाना है हमको, उन्नीस तक ये मिलेगी आपको सेकंड इंस्टॉलमेंट। सेकंड इंस्टॉलमेंट यानी कि ये रहेगी आपकी अप्रैल से लेकर के जुलाई के बीच में। ठीक है, दूसरी इंस्टॉलमेंट। तीसरी इंस्टॉलमेंट आपको मिलेगी एक जीरो आठ दो हज़ार उन्नीस से लेकर के इकतीस ग्यारह दो हज़ार उन्नीस तक, यानी कि ये आपकी रही तीसरी इंस्टॉलमेंट। ये मैं सिर्फ आपको पहली इंस्टॉलमेंट बता रहा हूँ, जो क्योंकि दो हज़ार एक अपना ये एक दिसंबर दो हज़ार अठारह को लॉन्च हुई थी, तो उसी दिन से अपन बता रहे हैं कि भाई ये स्कीम थी। अब जो आज की डेट है उसमें बस खाली ईयर चेंज करते जाइए, ये दो हज़ार अठारह की जगह पर दो हज़ार इक्कीस से बाईस, फिर आपका एक चार दो हज़ार बाईस से इकतीस सात दो हज़ार बाईस, एक आठ दो हज़ार बाईस से इकतीस ग्यारह दो हज़ार बाईस। ठीक है, अगले साल की अगर हम बात करें तो आपका ये हो जाएगा एक बारह दो हज़ार बाईस से इकतीस तीन दो हज़ार तेईस, ऐसे हो जाएगा। तो ये आपका चलेगा कहाँ से कहाँ तक, अगस्त से लेकर के नवंबर। तो तीन इंस्टॉलमेंट में आपको ये दी जाएगी। ठीक है, ये उसका ड्यूरेशन है। अभी क्या चल रहा है, अभी तो मार्च चल रहा है, यानी कि एक इंस्टॉलमेंट तो आ चुकी होगी, बिल्कुल आ चुकी होगी। और अभी तक टोटल कितनी इंस्टॉलमेंट दी जा चुकी है, एक साल में तीन इंस्टॉलमेंट देनी है। अभी तक टोटल, अभी जो मार्च में ज़्यादा समय नहीं हुआ है, इसका अगर मैं करंट स्टेटस की बात करूं, इसके करंट स्टेटस की बात करूं तो अभी 15 मार्च 2022 को इसकी दसवीं किस्त दी गई है, यानी कि जो इंस्टॉलमेंट अभी मिली है वो कौन सी है, टेंथ इंस्टॉलमेंट किसानों को दी गई है, यानी कि किसानों के पास दसवीं किस्त पहुंच चुकी है, यानी कि ये दसवीं बार दो दो हज़ार रुपये उनके अकाउंट में पहुंचे हैं। तो इकतीस सॉरी यानी कि इस मार्च की मिल चुकी है, और अब जो अगली इंस्टॉलमेंट आएगी वो कब आएगी आपकी, अप्रैल से जुलाई के बीच में आ जाएगी। ठीक है, तो ये जो है वो कौन सी है आपकी दसवीं इंस्टॉलमेंट थी, अ सॉरी अभी तो आएगी, ये मैं क्या बोल रहा हूँ, दसवीं इंस्टॉलमेंट आ चुकी है, वही गलती हो गई, ये पंद्रह बारह दो हज़ार इक्कीस को आ चुकी है, पंद्रह बारह दो हज़ार इक्कीस को दसवीं इंस्टॉलमेंट आ चुकी है, सॉरी, ठीक है। और ऐसा बताया जा रहा है कि मार्च में ही तीसरी इंस्टॉलमेंट भी, सॉरी ग्यारहवीं इंस्टॉलमेंट भी आ जाएगी। अब वो आ जाएगी तो देखा जाएगा, अभी मार्च तो चल ही रहा है। तो पंद्रह बारह दो हज़ार इक्कीस को दसवीं इंस्टॉलमेंट आ चुकी है। यहाँ से अगर जो डाटा हम बात करें तो लगभग इक्कीस हजार करोड़, एग्जैक्ट डाटा की बात करें जो अपने ऑथेंटिकेटेड न्यूज़पेपर वगैरह है वहां से बीस हजार नौ सौ करोड़ रुपए इस दसवीं इंस्टॉलमेंट में दिए गए हैं। कितने किसानों को? 10.09 करोड़ फार्मर्स, इतने किसानों को इतनी रकम दी गई है अपनी इस दसवीं इंस्टॉलमेंट में। यानी कि एक इंस्टॉलमेंट में लगभग 21 करोड़ जा रहा है, तो तीन इंस्टॉलमेंट में कितना जाएगा? और कोई लिमिट है क्या इसकी? बिल्कुल है। इसका जो टोटल बजट रखा गया है, इसमें जो टोटल बजट है वो एक साल के हिसाब से है, यानी कि पर एनम एक साल में कितना पैसा खर्च करना है, तो वो है पिचहत्तर हजार करोड़। मैक्सिमम लिमिट इसकी क्या है? पिचहत्तर हजार करोड़ की है। एक साल में पिचहत्तर हजार करोड़ रुपए जो है वो किसानों तक पहुंचाए जाएंगे इस स्कीम के अंतर्गत। <clears throat> अच्छा, अब आते हैं भाई किसानों के ऊपर। एलिजिबिलिटी, क्या इसकी एलिजिबिलिटी है? क्या सभी किसानों को दिए जाएंगे? जब इस स्कीम को लॉन्च किया गया था तब वहां पर था कि भाई यहां पर सिर्फ स्मॉल और मार्जिनल फार्मर ही इसके लिए एप्लीकेबल है, यानी कि स्मॉल और मार्जिनल फार्मर को ही छह हजार रुपये दिए जाएंगे, स्मॉल एंड मार्जिनल फार्मर। अब इसका क्राइटेरिया क्या है, ऐसे कौन से किसान हैं जिनको स्मॉल और मार्जिनल, तो उन्होंने इसका भी डाटा दिया कि भाई ऐसे किसान जिनके पास लैंड होल्डिंग, यानी कि जिनके पास जो ज़मीन है वो कितनी हो, दो हेक्टेयर तक हो, दो हेक्टेयर से अगर ज़्यादा है तो उनको इस PM KISAN योजना का लाभ नहीं मिलेगा, उनको छः हज़ार रुपये नहीं मिलेंगे। तो यानी कि स्मॉल और मार्जिनल फार्मर वाले ही इसके अंदर आते थे, लेकिन इसमें फिर कुछ चेंज कर दिए गए। इस स्कीम को फिर से रिवाइज़ किया गया, रिवाइज़ किया गया था एक तारीख को, एक छः दो हज़ार उन्नीस को इस स्कीम को रिवाइज़ किया और रिवाइज़ में ये इस लिमिट को हटा दिया कि ऐसा आप कोई ज़रूरत नहीं है कि आपके पास दो ही हेक्टेयर हो, कितनी भी हो, ऑल लैंड होल्डिंग फार्मर्स, कितनी भी ज़मीन हो, सबको इस, सभी फार्मर को इसका योगदान, मतलब योगदान नहीं, इसका फ़ायदा मिलेगा, ठीक है। चाहे वो दो हेक्टेयर हो चाहे किसी के पास दस हेक्टेयर हो, उसका कोई फ़र्क नहीं पड़ता, उन सभी को मिलेगा, ठीक है। तो मतलब आज की रेट में सभी फार्मर इसके ऊपर, मतलब सभी फार्मर इसमें आ जाते हैं, लेकिन फिर भी कुछ ना कुछ एक्सक्लूजन तो रखने पड़ेंगे, क्योंकि अगर हम बात करें तो बहुत सारे किसान भाई हमारे ऐसे भी हैं जो एकदम परफेक्ट है, मतलब काफ़ी अच्छी खासी उनके पास ज़मीन है, जायदाद है, सब कुछ है, और उनको छः हज़ार रुपये की ऐसी कोई ज़रूरत है नहीं, तो क्या उनको भी छः हज़ार रुपये दिए जाएँ? तो कौन कौन से ऐसे किसान हैं? बहुत सारे, अगर मैं इंडिया की बात करूं तो किसान को ना अपना जो किसानी है, जो फार्मिंग है, उसको कह सकते हैं अपन प्राइमरी एक्टिविटी के तौर पर नहीं लिया जाता। आजकल एक वो साइड साइड बिजनेस की तरह हो गया है। किसी से पूछो ना भाई क्या करते हो कि गांव में खेती है, किसानी करते हैं, ठीक है किसानी तो करते ही हो, और क्या करते हो, तो वो हमेशा साइड बिजनेस जरूर होता है, किसानी भी करते हैं, साइड में हमने थोड़ा सा एक बिजनेस भी खोल रखा है, तो ये रहता है हमेशा। कोई भी आप किसान देख लेना, ऑलमोस्ट नाइन्टी परसेंट अपने किसान भाई ऐसे हैं कि वो किसानी तो कर ही रहे हैं, साथ ही साथ में कुछ अपना साइड बिजनेस भी चलता है। मतलब जो हमारी फार्मिंग है उसको कह सकते हैं प्रमुख जो अपना बिजनेस है उसको वो उसमें अपनी कन्वर्ट नहीं हुआ है। तो यहाँ पर कुछ लिमिटेशन है, कुछ एक्सक्लूजन है कि भाई ऐसे कौन से किसान हैं जो इस योजना के अंतर्गत नहीं आएंगे। अभी मैंने कहा ना मोर देन नाइन्टी परसेंट, तो सीरियसली मत ले जाना, ये सिर्फ एक मैं वैसे ही बता रहा हूँ, एक मोटा मोटी बता रहा हूँ, क्योंकि मैं अपने एरिया की अगर बात करूँ, जैसे मैं अपने ही गांव की बात करूँ, तो मेरे गांव में तो नाइन्टी परसेंट छोड़ो, हंड्रेड परसेंट पूरे की पूरे सौ प्रतिशत किसान ऐसे हैं जो जो किसानी, जो खेती है वो सिर्फ एक साइड के तौर पर, साइड बिजनेस के तौर पर करते हैं कि चलो खेती तो चल ही रही है, उसके अलावा किसी ने अपना परचूने की दुकान खोल रखी है, किसी ने किराने की दुकान खोल रखी है, किसी ने मान लो कुछ ना कुछ, तो सब लोगों ने अपना अपना बिजनेस कर रखा है। खेती तो चलो ठीक है भाई, चार भाई हैं, दो खेती कर लेते हैं, दो कहीं नौकरी कर रहे हैं, किसी ने अपना बिजनेस खोल लिया, इस तरह से चल रहा है। तो वही चीज़ यहाँ पर एक्सक्लूजन है। यहाँ पर ऐसे कौन से फार्मर हैं जिनको इस कैटेगरी में, मतलब इस स्कीम में, इस योजना में उनको छः हज़ार रुपये नहीं मिलेंगे। पहली, जितने भी इंस्टीट्यूशनल लैंड होल्डिंग है, इंस्टीट्यूशनल लैंड होल्डर। अब ये इंस्टीट्यूशनल लैंड होल्डर्स में क्या आता है, जैसे कि आपके हम कहें गवर्नमेंट फार्म हो गए, ठीक है, सरकारी फार्म है। अब वो कहेंगे भाई खेती तो यहाँ पर भी हो रही है, हमको भी छः हज़ार दे दो, तो उनको नहीं मिलेंगे। जैसे कि मान लीजिए मैं कहूँ कहीं, मान लीजिए मेरे पास शुगर केन की फैक्ट्री है, अब मेरे पास शुगर केन मतलब गन्ने का रस निकालना, गुड़ वगैरह बनना, शक्कर वगैरह बनाई जाती है, मेरे पास शुगर केन फैक्ट्री है। अब शुगर केन फैक्ट्री है तो मान लीजिए मेरे पास बहुत सारी ज़मीन भी है, उसमें मैं शुगर केन फैक्ट्री में मेरे पास खुद का वो भी है, ज़मीन है, हेक्टर में ज़मीन है, उसमें मैं खेती भी करता हूँ, तो मुझे उस चीज़ का फ़ायदा नहीं मिलेगा। ठीक है, तो जैसे कि हम कहें शुगर केन फैक्ट्रीज़ के पास जो लैंड होती है जिसमें वो गन्ने की खेती वगैरह करते हैं, फिर उसी से अपना प्रोडक्ट वगैरह बनाते हैं, उनको नहीं मिलेगा। ठीक है, और इसके अलावा जैसे कोऑपरेटिव फार्म वगैरह हैं, कोऑपरेटिव फार्म वगैरह हैं, इनको भी इस योजना का लाभ नहीं मिलेगा। और अगर हम बात करें तो जितने भी फॉर्मर या प्रेजेंट में गवर्नमेंट जॉब में है, ध्यान रखना, अभी अगर मान लीजिए किसी की गवर्नमेंट जॉब भी है और वो ये भी कहता है कि मेरे गांव में खेती भी है तो मुझे भी छः हज़ार दो, तो उसको नहीं मिलेगा। ठीक है, या फिर उसकी पहले गवर्नमेंट जॉब थी, ठीक, उनको भी नहीं मिलेगा। इसके अलावा अगर हम बात करें यहाँ पर जो आपके रिटायर्ड पेंशनर हैं, जो अभी है पेंशन उनको मिल रही है, तो उसमें भी एक क्राइटेरिया कर दिया कि अगर पेंशन आपको दस हज़ार या तो उससे ज़्यादा मिल रही है, अगर पेंशन दस हज़ार रुपये या उससे ज़्यादा की मिल रही है तो उसको भी इस स्कीम का लाभ नहीं मिलेगा। इसके अलावा अगर हम बात करें टैक्स पेयर की, जो लोग टैक्स भरते हैं, भले ही वो किसान है उसके पास खेती है, लेकिन अगर वो टैक्स दे रहा है तो डेफिनेटली टैक्स दे रहा है मतलब उसका कहीं ना कहीं बिजनेस भी चल रहा होगा, और वो टैक्स भर रहा है तो उसको छः हज़ार रुपये की क्या ज़रूरत, तो उसको भी नहीं मिलने वाला। ठीक है, तो ये मैंने कुछ चीज़ें बता दी कि ये वो किसान हैं। इसके अलावा बहुत सारे प्रोफेशनल्स भी हैं, जैसे कि अगर मैं बात करूं प्रोफेशनल्स में, जैसे कि मैं कहूं लाइक डॉक्टर हो गए, ठीक है, इंजीनियर्स हो गए, आपके चार्टेड अकाउंटेंट वगैरह हो गए, ये लोग जो हैं उन लोगों को भी आपको, वकील हो गए, लॉयर्स वगैरह लॉयर्स वगैरह हो गए, इन लोगों को भी नहीं मिलेगा। ठीक है, ये हो गया इनका एलिजिबिलिटी। अब जो किसान हैं उनके पास डॉक्यूमेंट की अगर हम बात करें तो कौन कौन से डॉक्यूमेंट्स होने चाहिए, जो एसेंशियल डॉक्यूमेंट्स हैं जो किसान के पास होने ही होने चाहिए, उसमें सबसे पहला तो है आपका सिटीजनशिप सर्टिफिकेट। सिटीजनशिप सर्टिफिकेट, ठीक है, जब भी आप अप्लाई करोगे तो आपके पास ये तो होना ही होना चाहिए। सिटीजनशिप सर्टिफिकेट मतलब आपका मूल निवासी जो रहता है वो। दूसरा यहाँ पर आधार, जो कि ऑलमोस्ट सभी के पास है, आपका आधार नंबर, आधार कार्ड होना चाहिए। ठीक है, तीसरा यहाँ पर बैंक अकाउंट, क्योंकि पैसे बैंक में आएंगे तो उस किसान का एक बैंक अकाउंट भी होना चाहिए। और <coughs> चौथा यहाँ पर है लैंड होल्डिंग ऑर्डर, वो सॉरी पेपर, आपके पास कितनी ज़मीन है, लैंड होल्डिंग पेपर। तो ये बेसिकली चार ऐसे डॉक्यूमेंट हैं जिसको अपन कहते हैं ना के वाई सी, कि भाई किसी के डॉक्यूमेंट पूरे नहीं होते तो भाई जी के वाई सी अपडेट करा के आओ, तो ये वही चीज़ है। तो ये मोस्ट इंपॉर्टेंट चीज़ें हैं। ठीक है, इस स्कीम से रिलेटेड जो भी इंफॉर्मेशन थी, जहाँ से क्वेश्चंस बन सकते थे, वो सारी बातें मैंने आपको बता दी हैं, और इसके अंदर ऐसा कुछ है नहीं बताने लायक अब। ठीक है, तो ये अपनी एक स्कीम थी, ऐसी बहुत सारी स्कीम्स आएंगी, सभी स्कीम को अपन अच्छे से कवर करेंगे, आप बस बने रहिए। Thank you.